Hello guys, welcome back to our YouTube channel pharma lectures. आज की वीडियो में हम बात करेंगे nifedipine tablet के बारे में, जो कि एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर टैबलेट होती है। उसके क्या क्या ब्रांड नेम्स है, किस ब्रांड नेम से वो मार्केट में अवेलेबल है, क्या क्या उसके यूजेस हैं, क्या उसके side effects हैं अगर हम उसका ओवरडोज लेते हैं, और हमें कितना डोज उसका लेना चाहिए ताकि हमें कोई साइड इफेक्ट ना हो, उसका क्या mechanism ऑफ एक्शन है, किस तरीके से वो बॉडी में जाके अपना एक्शन शो करती है, और लास्ट में देखेंगे कि प्रिकॉशंस क्या क्या हमें सावधानियाँ बरतनी चाहिए जब हम उसका यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। nifedipine जो होता है ये एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर ड्रग होती है जिसे हम यूज़ करते हैं हाइपरटेंशन की कंडीशन में, मतलब कि हाई ब्लड प्रेशर जब 120 बाई 80 एम एम एच जी से ज़्यादा हमारा ब्लड प्रेशर हो तो, और एंजाइना की कंडीशन में, मतलब जिसमें हमारे जो चेस्ट में पेन होता है क्योंकि ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। अब जान लेते हैं किस किस ब्रांड नेम से nifedipine tablet मार्केट में अवेलेबल होती है। सबसे पहले जो ये मोस्ट कॉमनली जो ब्रांड नेम है जिससे मार्केट में अवेलेबल है वो है निकार्डिया, एडेलेट, डेपिन, निफिलेट और कैल्सीगार्ड टैबलेट। इन सब नाम से ये मार्केट में अवेलेबल होती है। अब जान लेते हैं इनके यूजेस के बारे में। तो सबसे पहले क्योंकि ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है तो हम इसे हाइपरटेंशन की कंडीशन में यूज़ करते हैं, मतलब हाई ब्लड प्रेशर जब ब्लड प्रेशर 120 बाई 80 एम एम एच जी से ज़्यादा हो। फिर आ जाता है एंजाइना पेक्टोरिस। ये ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हमारी जो हार्ट है वो इतना ब्लड हमारे सप्लाई नहीं कर पाता हमारी बॉडी को, जिसकी वजह से चेस्ट में पेन होता है हमारे। फिर आ जाता है जो थर्ड डिजीज़ है जिसमें हम इसका यूज़ करते हैं nifedipine का, रेनॉड्स फिनोमिना। हमारी जो आर्टरीज़ होती हैं उनका जब कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाता है तो ब्लड की सप्लाई हमारे जो फिंगर्स होते हैं, टोज़ होते हैं, उनमें कम हो जाती है। उस कंडीशन को बोलते हैं रेनॉड्स फिनोमिना, उसमें हम इसका यूज़ करते हैं। चौथी कंडीशन एनाल फिजियर, हम उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। उसमें टैबलेट नहीं देते, इसकी एक टॉपिकल प्रिपरेशन आती है, उसे अप्लाई कर देते हैं वहाँ। फिर आ जाता है प्रीमैच्योर लेबर, मतलब टाइम से पहले ही डिलीवरी हो रही है बेबी की, तो उस कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं, थर्टी सेवन्थ वीक से पहले हो रही है तो। फिर आ जाता है डोज, हमें इसका डोज कितना लेना है। ये ड्रग हम एक से तीन बार दिन में ले सकते हैं, खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं, खाना खाने के बाद भी, पर आप डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन या डॉक्टर की सलाह के बिना ही इसका यूज़ ना करें, उसके सलाह के बाद ही इसका यूज़ करें। फिर आ जाता है mechanism ऑफ एक्शन, किस तरीके से ये काम करती है हमारी बॉडी में जाके। nifedipine हमारी बॉडी में जाके जो हमारे एल टाइप कैल्शियम चैनल्स होते हैं, जो कि हमारे हार्ट में प्रेजेंट होते हैं और ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं, उन्हें ब्लॉक कर देता है। क्योंकि ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होता है, चैनल्स को ब्लॉक कर देगा तो कैल्शियम की एंट्री हमारे सेल्स के अंदर रुक जाएगी, बाहर से कैल्शियम हमारे सेल्स में नहीं जा पाएगा, जिसकी वजह से वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं हो पाएगा। इस तरीके से nifedipine अपना काम करता है और हाइपरटेंशन मतलब ब्लड प्रेशर को कम कर देता है, और इसी तरह एंजाइना में भी हेल्पफुल होता है। फिर आ जाता है इसका side effects, अगर हम इसका ओवरडोज लेते हैं तो, या फिर अगर हमें कोई डिजीज़ है लीवर किडनी से रिलेटेड या एलर्जी है हमें nifedipine के अगेंस्ट, तो फिर भी हम अगर इसका यूज़ करें तो क्या क्या side effects हो सकते हैं। डिजीनेस हो सकती है, यानी कि चक्कर आ सकते हैं, हेडेक, सिर में दर्द हो सकता है, लेग स्वेलिंग, पैरों में सूजन हो सकती है, एडिमा हो सकता है, टायर्डनेस, थकान हो सकती है, लो बीपी, ब्लड प्रेशर कम हो सकता है, कफ यानी खांसी हो सकती है। हमें प्रिकॉशंस क्या क्या लेने हैं जब हम nifedipine tablet का यूज़ कर रहे हों तो सबसे पहले जो हाइपर सेंसिटिव पेशेंट हैं nifedipine के लिए अगेंस्ट, वो इसका यूज़ ना करें। कोरोनरी डिजीज़ है जिन्हें, वो इसका यूज़ ना करें। जो ऐसे पेशेंट हैं जिन्हें पहले हार्ट अटैक आ चुका है, वो इसका यूज़ ना करें। COPD, coronary obstructive pulmonary disease, वो इसका यूज़ ना करें। ऐसे पेशेंट्स कि जिन पेशेंट्स को किडनी से रिलेटेड डिजीज़ है, लीवर से रिलेटेड डिजीज़ है, वो यूज़ ना करें। और लैक्टोज टॉलरेंट वो लोग इसका यूज़ ना करें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।